नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा Dictation है जनसत्ता संपादकीय-उम्मीद की किरण, गति 90 शब्द प्रति मिनट। Dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। गहराती आर्थिक मंदी और कोरोना संकट के बीच वाहन उद्योग का फिर से पटरी पर लौटना राहत भरा संकेत है। विराम। पिछले तीन चार महीनों से वाहनों की मांग में कमी से कारखानों में उत्पादन पर भारी असर पड़ा और ऐसी भी नौबत आई कि पूर्णबंदी के दौरान कई कारखानों में तो उत्पादन बंद भी कर दिया गया था। विराम। इससे लग रहा था कि वाहनों की बिक्री पर लंबे समय तक ठहराव आ सकता है। विराम। अब भले कंपनियों का मुनाफा उम्मीदों के मुताबिक नहीं बढ़ रहा हो, लेकिन गाड़ियां बिकने का सिलसिला चल निकला है। विराम। यही सबसे बड़ी राहत की बात है। विराम। अप्रैल से जून की तिमाही में खेती संबंधी कामकाज के लिए ट्रैक्टर जैसे वाहनों की बिक्री संतोषजनक रही, लेकिन कारों की बिक्री को लेकर लग रहा था कि लोग एकदम से गाड़ी खरीदने का फैसला नहीं करने वाले। विराम। खरीदारों के इस रुख को देखते हुए कार कंपनियों ने अपनी रणनीति बदली और कई तरह के लुभावने विकल्प पेश किए। विराम। अब लोग इसका फायदा उठा रहे हैं और वाहन खरीद रहे हैं। पैरा। सबसे ज़्यादा उत्साहजनक खबर कारों की बिक्री को लेकर आई है। विराम। ऐसे लोगों की तादाद बड़ी है जो पहली बार खरीद कर रहे हैं। विराम। इसके अलावा जिन लोगों के पास पहले से वाहन हैं वे भी खरीद रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पूर्णबंदी के दौरान सार्वजनिक परिवहन सेवाओं पर काफ़ी असर पड़ा है।
महानगरों की जीवन रेखा माने जाने वाली मेट्रो और लोकल ट्रेन सेवाएं लंबे समय से बंद हैं विराम। इसके अलावा बाहर आने जाने में जो सुरक्षा अपने वाहन में मिलेगी वह लोकल ट्रेन, मेट्रो या सिटी बसों में मुमकिन नहीं है विराम। इसलिए लोग अब सार्वजनिक परिवहन के बजाय निजी वाहन को ज़्यादा प्राथमिकता दे रहे हैं विराम। जिस तरह के हालात आज हैं और ज़्यादातर बड़े शहर संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं, उसे देखते हुए लगता नहीं है कि स्थिति जल्द ही सामान्य होगी विराम। जाहिर है जब तक कोरोना महामारी का प्रकोप खत्म नहीं हो जाता तब तक कोई भी सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करने का जोखिम मोल नहीं लेना चाहेगा विराम। ऐसे में हर व्यक्ति अपने वाहन से यात्रा करने में ही अपने को सुरक्षित मानकर चल रहा है विराम। ज़्यादा गाड़ियां बिकने के मूल में सुरक्षा की भावना प्रमुख पहलू के रूप में सामने आई है विराम। पैरा भारत का वाहन उद्योग पिछले दो सालों से संकटों का सामना कर रहा है विराम। ऐसे में वाहन बाजार विशेषज्ञों की इस चेतावनी को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि कोरोना संकट ने इस उद्योग को तीन से चार साल पीछे धकेल दिया है, यानी हालात सामान्य होने में तीन से चार साल लगेंगे विराम। ऐसे में एक ही उपाय वाहन उद्योग को फिर से रफ्तार दे सकता है और वह यह कि गाड़ियों की बिक्री बढ़े विराम। इसके लिए वाहन उद्योग को भी सरकार से रियायतों की दरकार हो सकती है और हालात सामान्य बनाने तक ऐसी रियायतें अपरिहार्य भी हो जाती हैं विराम। जो लोग नई कार खरीद पाने में समर्थ नहीं हैं वे पुरानी गाड़ियों में दिलचस्पी दिखा रहे हैं और अपने को सुरक्षित बनाने की कोशिश में हैं विराम। इसीलिए पुरानी कारों के बाजार में भी रौनक लौटी है विराम। पुरानी गाड़ियों के बिकने से भी नई गाड़ियों के लिए बाजार खुलता है विराम जो हो, वाहन उद्योग में चमक से लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा, यह भी कम बड़ी बात नहीं है पूर्ण विराम। तो कैसी लगी आप सभी को Dictation, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।